नमस्कार, Samachar इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं भरत कोठियाल। बात करते हैं उत्तराखंड की। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री लंबे समय से अपनी मांगों को लेकर आंदोलन पर हैं, लेकिन सरकार की ओर से उनकी मांगों को नहीं माना जा रहा है। उन्होंने अपनी मांगों को लेकर सभी प्रयास पूरे कर लिए थे, जिसके बाद अब वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चली गई हैं। वहीं उत्तराखंड क्रांति दल की ओर से आज इन सभी कार्यकर्त्रियों के समर्थन में आज एक विशाल रैली का आयोजन किया गया, जिसमें आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों और उत्तराखंड क्रांति दल के कार्यकर्ताओं व पदाधिकारियों ने प्रदेश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर सरकार पर उपेक्षा का आरोप लगाते हुए कहा कि आज पूरे प्रदेश में लगातार पलायन हो रहा है, वो सरकार रोजगार देने में नाकामयाब साबित हो रही है। वहीं जिन लोगों के पास रोजगार है उनसे भी रोजगार छीनने का काम सरकार कर रही है। उत्तराखंड क्रांति दल के जिला अध्यक्ष मनमोहन पंत ने बताया कि सरकार की ओर से लगातार रोजगार छीनने के काम किए जा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर पहाड़ों से हो रहे लगातार पलायन पर अंकुश लगाने में सरकार नाकामयाब है और जिन लोगों के पास रोजगार है उनसे रोजगार भी छीना जा रहा है। उन्होंने आगे बताया कि जब तक आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों की मांगों को नहीं मान लिया जाता तब तक हम उनके साथ डटकर खड़े रहेंगे। वहीं
आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के समर्थन में था और इन लोगों का जो साथ में अत्याचार हो रहा है वो गलत है। उत्तराखंड सरकार बहुत अन्याय कर रही है, बहुत गलत कर रही है। उत्तराखंड सरकार को ये सोचना चाहिए कि पहाड़ों में पहले ही इतना पलायन हो चुका है, फिर भी इन लोगों को हटाने की कतार में है। भाई 108 वाले आपने देखा 108 वालों का क्या हाल किया इन्होंने, ओपनल कर्मियों को सबको हटा दिया है। इनको भी हटाने के कतार में तो हम लोग इसमें घोर आंदोलन करेंगे और पूरे राज्यों में आंदोलन चलेगा उक्रांद का। हम लोगों को तो संघर्ष करना है। उक्रांत आज तक संघर्ष करती आई है, हर मुद्दों पे हर चर्चाओं पे उक्रांद ने संघर्ष किया है। भले उक्रांद को लोग समझ नहीं पाए हैं और ना ही समझ पाएंगे।
उक्रांद के वरिष्ठ नेता सुबोध पोखरिया ने बताया कि आज प्रदेश में लगातार रोजगार समाप्त होते जा रहे हैं। वहीं आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री अपनी सामान्य मांगों को लेकर प्रदेश सरकार से मांग कर रही है, लेकिन प्रदेश की सरकार उनकी मांगों को सुनना तक नहीं चाहती, जिसके विरोध में आज उन्होंने जिला मुख्यालय पौड़ी में एक विशाल रैली का आयोजन किया। इसके बाद जिलाधिकारी पौड़ी के माध्यम से प्रदेश सरकार को ज्ञापन भेजकर जल्द से जल्द आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों की मांगों को पूरा करने की मांग की गई है। यदि उनकी मांगों को नहीं माना जाता तो वो उग्र आंदोलन के लिए बाध्य होंगे।
उत्तराखंड क्रांति दल का प्रदेशव्यापी का आंदोलन था, ये प्रदेशव्यापी कार्यक्रम था और हमारे प्रदेश नेतृत्व की तरफ से ये स्पष्ट दिशा निर्देश था कि हर जिले में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के समर्थन में एक ज्ञापन दिया जाए और धरना किया जाए। इसमें स्पष्ट मांगे, प्रमुख मांगे ये हैं कि इनका मानदेय बढ़ाकर अठारह हज़ार रुपये किया जाए, इनकी जो अन्य पदोन्नतियाँ जो रुकी हुई हैं उनको सुचारू रूप से लागू किया जाए और इनको भी विभाग एक ऐसे ही कर्मचारी की तरह ट्रीट करे जिस प्रकार अन्य विभाग के कर्मचारियों को किया जा रहा है। इसी सापेक्ष आज धरना प्रदर्शन भी किया हमने, एक छोटी जनसभा का आयोजन किया और उसके बाद डीएम महोदय को ज्ञापन दिया। यदि इस क्रम में सरकार नहीं चेतती या कोई कार्रवाई नहीं होती तो इस आंदोलन को हम और बड़े स्तर पर प्रदेशव्यापी करने के लिए तैयार हैं।
पौड़ी से प्रदीप नेगी की रिपोर्ट। अब बात पंजाब की करते हैं। आजकल पंजाब से करीब 40 से पैंतालीस हजार बच्चे अपनी पढ़ाई के लिए विदेशों में जा रहे हैं और बहुत सी ऐसी शिकायतें मिल रही हैं कि विदेशों में बच्चों के साथ बहुत सी जातियां हो रही हैं। कुछ बच्चों को वहां पर काम भी नहीं मिलता। उसका कारण है कि बच्चे विदेश जाने के चक्कर में गलत एजेंट के हाथों चढ़ रहे हैं जो उनको पूरा ज्ञान नहीं देते। इस बात की चिंता को लेकर आज मोगा में ACOS association of consultants for overseas study के मेंबरों द्वारा एक मीटिंग की गई और मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें मेंबरों ने बताया कि जल्द ही सरकार से मिलकर एक कमेटी गठित की जाएगी जिसमें प्रशासन के अधिकारी भी शामिल होंगे और वो ऐसे केसों के बारे में जांच करेंगे इसमें किसकी गलती है जिसके कारण विदेश में स्टडी करने गए बच्चों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं उन्होंने बताया कि पंजाब से हर साल 40 से पैंतालीस हजार बच्चे विदेशों में स्टडी करने के लिए जा रहे हैं।
सबसे पहले सभी को नमस्कार, सत श्री अकाल। जो एक ये ACOS की मीटिंग आज मोगा शहर के अंदर ऑर्गेनाइज़ की गई है। ACOS एक संस्था है जो बेसिकली स्टडी वीज़ा कंसल्टेंट हैं, जो पंजाब और बाकी इंडिया के अंदर अदर स्टेट्स में डील करते हैं। उनकी एक संस्था बनाई गई है, association of consultant for overseas studies, इसके नाम से ही ये दर्शाता है। बेसिकली ACOS आज मोगा में मीटिंग ऑर्गेनाइज़ करने का जो हमारा मेन मकसद था कि वो यहाँ के मेंबर्स जो ACOS के हैं उनके अंदर अवेयरनेस लेवल को जागरूक किया जाए, उन्हें जो नए अमेंडमेंट है, नई मीटिंग जो गवर्नमेंट के साथ हमारी हो रही हैं उसके बारे में अवेयर किया जाए, क्या एथिकल प्रैक्टिस फॉलो की जाए उसके बारे में अवेयर किया जाए, और क्या हमें करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए as a responsible member of ACOS, उस बारे ये मीटिंग यहाँ रखी गई सीगी। तो ये काफ़ी समय से डिमांड थी कि ACOS की मीटिंग मोगा में ऑर्गेनाइज हो, and we are very happy कि हमारे सीनियर्स ने ये बात सुनी और आज ACOS की मीटिंग मोगा में ऑर्गेनाइज की गई with members and all office bearers.
तो त्यागी जी, जैसा कि स्टूडेंट्स काफ़ी कंप्लेंट्स आ रही हैं, अ, कुछ जो इमिग्रेशन वाले हैं उनको ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं या उनको वीज़ा नहीं प्रॉपर मिल रहा या उनकी स्टडी वहाँ पे प्रॉपर नहीं हो रही, वहाँ पे बोल दिया जाता है कि आपको वर्क परमिट मिलेगा।
हम्म हम्म। आ, आपका सवाल बड़ा ही वाजिब है और ठीक भी है। इस तरह के कंसर्न ACOS के सामने काफ़ी आए हैं। तो ACOS ने इस मीटिंग से पहले भी और आज की मीटिंग में जो कंसर्न हमारे मोगा मेंबर्स ने उठाए हैं उसके बिहाफ पे हम लोगों ने डिसीज़न लिया है कि ACOS की डिस्ट्रिक्ट वाइज एक कमेटी बनेगी। उस कमेटी में मेंबर्स चेक करेंगे अगर कोई कंप्लेंट किसी भी कंसल्टेंट की आती है कि वाकई वो कंप्लेंट जेन्युइन है या नहीं है, क्योंकि इतना पुलिस प्रशासन को भी एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं पता होता कि भी हायर एजुकेशन में इस तरह की धोखाधड़ी हुई है या नहीं हुई है, लेकिन कंसल्टेंट को ज़रूर पता होता है उसका कि इसमें क्या गड़बड़ हो सकती है या क्या नहीं। तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि एक कमेटी बनेगी, वो कमेटी चेक करेगी कि वाकई बच्चे के साथ धोखाधड़ी हुई है या बच्चा कंसल्टेंट को परेशान कर रहा है, और उस स्क्रूटनी कमेटी का जो डिसीज़न आएगा वो हम लोग कमेटी फिर एडमिनिस्ट्रेशन के साथ बैठकर बात करेगी और अगर कंसल्टेंट पर कोई कार्रवाई बनती है तो उसे सपोर्ट करेगी, इस कंसल्टेंट पर कार्रवाई की जाए ताकि ये इंडस्ट्री बदनाम ना हो, और अगर वहाँ बच्चा गलत है तो बच्चे के खिलाफ भी वो कार्रवाई की जाएगी ताकि वो इस इंडस्ट्री को बदनाम करने की कोशिश ना करे। और ये सेम लेवल पर बातचीत एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी चली है कि कमेटी कुछ एडमिनिस्ट्रेशन के उसमें हो, पुलिस से हो, कोई डीसी ऑफिस से एक बंदा हो और दो तीन, दो कम से कम जो रिप्रेजेंटेटिव हों हमारी इंडस्ट्री से हों। अगर कोई भी पुलिस के पास कंप्लेंट आती है तो कम से कम उन दो उस कमेटी को बुलाया जाए जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन के भी लोग हैं और हमारी इंडस्ट्री से भी लोग हैं, और वो उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर पाएँ ईजिली।
पंजाब से विपन ओकारा की रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे Samachar इंडिया के साथ। खबर से लेकर असर तक। नमस्कार।